तो अपनी जो महत्वपूर्ण क्लास है ऑटोमोबाइल से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके लिए लेके आया हूँ। तो देखिए ये जो पहला क्वेश्चन है, यहाँ देखिए पहले क्वेश्चन की ओर डीजल इंजन के बारे में पूछा गया है, कंप्रेशन इग्निशन इंजन के बारे में। डीजल इंजनों के लिए संपीड़न अनुपात आमतौर पर की सीमा में होता है, 6 से 10 या फिर 10 से 15 या 15 से 25 या 25 से 40। देखिए क्या होना चाहिए राइट आंसर इसका, है ना। तो देखिए जो आपने देखा है लगभग क्या हो जाता है कि पंद्रह अनुपात एक से पच्चीस अनुपात एक तक पहुंच जाता है, पहुंच जाता है ना। तो सी आंसर क्या है इसका, राइट आंसर है। ठीक है, कहीं बुकों में आपको चौदह अनुपात से भी मिल जाएगा, लेकिन आपने ऑप्शन में जो दिया है उसको देखना है हमें। ठीक है, तो यहाँ पंद्रह से जो पच्चीस है वो राइट आंसर है, पंद्रह से पच्चीस। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए पिस्टन संपीड़न के छल्ले से बने होते हैं, पिस्टन संपीड़न के छल्ले से बने होते हैं, कच्चा लोहा से या स्टील से या एल्युमिनियम से, डी कांस्य से। संपीड़न छल्ला यानी कि रिंग के बारे में पूछ रहा है ये, पिस्टन रिंग है ना। संपीड़न छल्ला क्या होते हैं, पिस्टन रिंग होती है। तो कह रहा है कि पिस्टन रिंग के छल्ले किससे बने होते हैं, कच्चा लोहा से बने होते हैं या फिर स्टील से बने होते हैं या एल्युमिनियम से बने होते हैं, किससे बने होते हैं पिस्टन रिंग। तो दोस्तों पिस्टन रिंग की जब बात आती है तो वो किसका बना होता है, ए यानी कि कास्ट आयरन, वैसे स्टील से भी बना होता है, लेकिन सबसे पहले जो प्रेफरेंस दी जाएगी इसको दी जाएगी, ठीक है, किसको? कास्ट आयरन को। तो पिस्टन रिंग किससे बने होते हैं? कास्ट आयरन और स्टील से या कच्चा लोहा से बने होते हैं, निर्मित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक मजबूत फीड स्नेहन प्रणाली में अत्यधिक तेल के दबाव से बचाव के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण को के रूप में जाना जाता है। देखिए, रिलीज चैम्बर या फिर बी बैलेंसर या फिर सी राहत वाल्व या फिर वाल्व बंद करो। देखिए जरा किस नाम से जाना जाता है, तो इसमें दोस्तों आएगा सी ऑप्शन, यानी कि राहत वाल्व है या फिर प्रेशर रिलीफ वाल्व भी बोलते हैं इसको, या फिर दाब विमोचक। ठीक है, राहत वाल्व है या प्रेशर रिलीफ वाल्व है या फिर दाब विमोचक वाल्व है। तो एक मजबूत, मजबूर लिख रखा है, फीड स्नेहन प्रणाली में अत्यधिक तेल के दबाव से बचाव के लिए उपयोग किए जाने वाले, यानी कि वर्तमान समय में अपनी गाड़ियों में जो सिस्टम चल रहा है ऑयलिंग का, वो पंप सर्कुलेटिंग या फिर आप उसे फोर्स फीड या प्रेशर टाइप लुब्रिकेशन सिस्टम बोल सकते हो वर्तमान समय में, क्योंकि नीचे का हिस्सा जो होता है ऑयल चैम्बर, ऑयल चैम्बर से जो तेल उठाता है, कौन उठाता है? ऑयल पंप। और ऑयल पंप किसको देता है? फिल्टर को, और फिल्टर से इंजन की ऑयल मेन गैलरी में पहुँचता है। ठीक है, सारी मेन गैलरी में पहुँचता है, तो ये प्रेशर क्रिएट करता है। ठीक है, तो एक मजबूत जो फीड स्नेहन प्रणाली में अत्यधिक तेल के दबाव से बचाव के लिए उपयोग किए जाने वाला जो उपकरण है उसे बोला जाता है राहत वाल्व। क्या बोला जाता है? राहत वाल्व या प्रेशर रिलीफ वाल्व या फिर दाब विमोचक वाल्व। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
टायर के पहलू अनुपात प्रतिशत में व्यक्त को के अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाता है। सेक्शन की चौड़ाई से सेक्शन की ऊंचाई, या फिर सेक्शन की ऊंचाई से सेक्शन की चौड़ाई तक, या फिर सी व्हील व्यास से सेक्शन ऊंचाई तक, या डी वेल व्हील व्यास से सेक्शन चौड़ाई। देखिए फोर्थ का, तो इसमें क्या कह रहा है, सेक्शन की ऊंचाई और सेक्शन की चौड़ाई। तो देखिए टायर जो होता है तो उसमें जो नाप होती है, एक तो जो टायर का ऊपरी हिस्सा होता है, ठीक है, ये वाला, इस चौड़ाई की, और एक टायर का ये जो नीचे वाला हिस्सा होता है यहाँ, ठीक है ना, तो इसकी दोनों की हाइट मापी जाती है, इसकी और इसकी, ठीक है। और नीचे की ओर तो आपको पता है क्या आ जाती है, रिम आ जाती है। टायर का ये हिस्सा है ना, और ऊपर वाला हिस्सा, इसकी माप होती है, इसकी माप होती है, और इसके सेंटर से ये माप होती है। रेडियस की माप कर देते हैं या बीड से बीड, ठीक है ना। तो यहाँ जो आंसर आएगा फोर्थ का वो क्या आएगा, देखिए जरा, बी, यानी कि सेक्शन की ऊंचाई, सेक्शन की ऊंचाई है और ये सेक्शन की चौड़ाई, तो दोनों की माप होती है। तो यहाँ बी ऑप्शन क्या है, राइट आंसर है, ठीक है। बी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है। और इसमें तो आपको पता है ट्रेड्स बनी रहती हैं, डिजाइन ऊपर का जो हिस्सा रहता है टायर की, है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को, डिस्चार्ज बैटरी, यानी कि चार्ज नहीं है, डिस्चार्ज बैटरी की लीड डिस्चार्ज की गई लीड एसिड बैटरी की प्लेटों पर होती है, क्या होती है, लेड पेरोक्साइड होती है क्या? तो ये तो होती है पॉजिटिव प्लेटों के लिए, आपको पता है किसके लिए होती है, पॉजिटिव प्लेटों के लिए।
और बी है स्पंजी सीसा, सी है लेड सल्फेट और डी है सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, डिस्चार्ज जब बैटरी हो जाती है, वैसे स्पंजी शीशे से वो बनी होती है, लेकिन उस पे जो परत जमा हो जाती है ना, वो किसकी हो जाती है? लेड सल्फेट की। तो यहाँ क्या है? सी ऑप्शन आएगा। क्या आएगा? Lead sulphate. वैसे स्पंजी शीशे की बनी होती है, ठीक है ना, किसकी? स्पंजी शीशे की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक स्वचालित ट्रांसमिशन की गियर इकाई में गियर परिवर्तन को लागू करने के लिए एक का उपयोग किया जाता है। भाई क्या है ट्रांसमिशन सिस्टम में, और वो भी कैसा है? ऑटोमेटिक यानी कि स्वचालित है। तो गियर की इकाई को जो परिवर्तन को लागू करने के लिए कौन सा उपकरण है इसके अंदर? सिंक्रोनाइजर है या फिर ग्रह गियर है या चुंबकीय क्लच है या हाइड्रोलिक मल्टी प्लेट क्लच है। तो आपको मैं बता दूं, जो ऑटोमेटिक जो ट्रांसमिशन होता है उसमें किस प्रकार का हाइड्रोलिक मल्टीप्लेट जो क्लच है वो प्रयोग किया जाता है ट्रांसमिशन सिस्टम के अधीन। ठीक है, कौन सा? Hydraulic multiplate. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, त्रिज्या गेज यानी कि त्रिज्या गेज क्या होता है? रेडियस गेज होता है। रेडियस गेज, त्रिज्या गेज को मोड़ने का उद्देश्य को मापन है टायरों के संपर्क क्षेत्र को या स्टीयरिंग व्हील के फ्री प्ले को, या फिर सी बाएं और दाएं पहियों की त्रिज्या मोड़ना, या डी बाएं और दाएं पहियों के पैर के अंगूठे के कोण में। तो देखिए यहां है बाएं और दाएं, है ना, लेफ्ट और राइट, बाएं और दाएं जो पहिए हैं उनकी त्रिज्या यानी कि रेडियस मोड़ना, बाएं और दाएं पहियों की जो त्रिज्या है उसको मोड़ना। तो सी ऑप्शन क्या है इसमें? राइट आंसर है। ठीक है, सेवंथ का। एट्थ का क्वेश्चन देखिए, प्राकृतिक गैस को सीएनजी सिलेंडर में दाब में संपीड़ित किया जाता है। देखिए भाई, 200 बार है या 220 बार है या फिर 250 बार है या 300 बार। ए ऑप्शन है, बी है, सी आपके पास में 250 है, 300, तो यहाँ कितना होता है? तो ये होता है ए, यानी कि 200 बार जो है, लगभग जो 200 बार है वो बताया है सीएनजी के लिए, है ना। कितना? 200 बार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में वाल्व ओवरलैप लगभग होता है, कितना समय होता है वाल्व ओवरलैप का? लगभग वो समय है वो पूछा है, 30 डिग्री है या फिर 60 डिग्री है या 90 है या 120 डिग्री है। 120 तो बहुत ज्यादा हो जाता है, 90 भी ज्यादा है। ठीक है, 60 और 30 में कौन सा होना चाहिए? 60 भी बहुत ज्यादा है। ए ऑप्शन जो है आपका वो राइट आंसर है, यानी कि 30 डिग्री जो है वो ओवरलैप लगभग होता है आपका। ठीक है ना, फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में वाल्व ओवरलैप, दोनों वाल्व एक ऐसा समय होता है कि दोनों वाल्व एक साथ खुले रहते हैं, तो वो ओवरलैप जो पीरियड है वो कितना माना गया है? लगभग 30 डिग्री का माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा बहुग्रेड तेल को इंगित करता है? तो आपको पता है कि इंजन ऑयल को जो मापने की जो क्षमता होती है वो क्या होती है? S A society of automotive engineers. तो इसमें दिया गया है एस ए ई 30 या फिर A P I A S F या फिर ए पी आई 50। तो इसमें से कौन सा है? देखिए जरा कौन सा है। तो इसमें जो सी ऑप्शन है सबसे ज्यादा, इसमें एस ए ई 20 से 50 देखा है। एस ए ई 20 से डब्ल्यू का मतलब होता है वेदर, यानी कि जो तापमान। डब्ल्यू का मतलब क्या है? वेदर, यानी कि तापमान। तो यहाँ एस ए ई 20 से डब्ल्यू फिफ्टी जो है वो राइट आंसर है, है ना, इंजन ऑयल के लिए बहुग्रेड तेल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, पेट्रोल इंजन में क्या बताया गया है?
पेट्रोल इंजन में संपीड़न अनुपात डीजल की तुलना में कम रखा जाता है क्योंकि पेट्रोल इंजन का जो संपीड़न अनुपात है वो डीजल की तुलना में कम होता है। आपको पता है कि पेट्रोल का जो होता है आपको लगभग मिलता है जो क्या तो आपको छह अनुपात एक से दस अनुपात एक तक मिल जाता है, है ना, या फिर आठ अनुपात एक से बारह अनुपात एक तक मिल जाता है। और डीजल का आपको पता है चौदह अनुपात से चालू हो जाता है और बाईस अनुपात एक या फिर पंद्रह अनुपात एक से पच्चीस अनुपात एक अंतिम इस तरीके से भी मिल जाता है, है ना। तो यहाँ जो कम रखा जाता है वो पेट्रोल का, और डीजल का क्या है वो ज्यादा रखा जाता है। क्यों? यह पेट्रोल इंजन को हल्का बनाता है। पेट्रोल इंजन हल्का होता है वैसे तो। बी, प्री इग्निशन के कारण पेट्रोल इंजन में उच्च या समकक्ष संपीड़न अनुपात संभव नहीं है। सी, कम संपीड़न अनुपात बेहतर प्रदर्शन देता है। डी, पेट्रोल इंजनों में कम संपीड़न अनुपात रखने की प्रथा है। प्रथा है, देखिए जरा, तो इसका ऑप्शन क्या है? बी, प्री इग्निशन यानी कि पूर्व प्रज्वलन के कारण पेट्रोल इंजन में उच्च या समकक्ष संपीड़न अनुपात संभव नहीं है। तो यहाँ जो बी ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर है। ठीक है, बी ऑप्शन इलेवेंथ का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, ऑटोमोबाइल में बैटरी का मुख्य कार्य है अल्टरनेटर को बिजली की आपूर्ति या फिर बिजली के जलाशय या स्टेबलाइजर के रूप में कार्य करे, या इंजन चलने के दौरान हर समय वाहन की विद्युत प्रणाली को बिजली की आपूर्ति करे, या फिर डी, इंजन चालू होने पर स्टार्ट मोटर को चालू करने के लिए बड़ी मात्रा में बिजली की आपूर्ति करे। भैया फर्स्ट तो गलत हो गया, क्योंकि अल्टरनेटर जो होता है, अल्टरनेटर जो होता है वो बैटरी को चार्ज करने का काम करता है, ना कि बैटरी अल्टरनेटर की आपूर्ति करती। ठीक है, दूसरा बिजली के जलाशय या स्टेबलाइजर के रूप में कार्य करें, ऐसा कुछ बात नहीं है।
हर समय वाहन को जब जरूरत पड़ती है तब उसे अपन लाइटिंग वाइटिंग के टाइम पे लेते हैं, ठीक है ना। और जैसे आपका मैग्नेटो सिस्टम होता है बाइकों में, तो उसमें तो फ्लाईव्हील पे मैग्नेट्स होते हैं, उससे वो जो विद्युत है वो मिलती है। लेकिन डी ऑप्शन एकदम सही लग रहा है। इंजन चालू होने पर, इंजन चालू होने पर जो स्टार्टर मोटर होती है, यानी कि सेल्फ स्टार्टर को चालू करने के लिए बड़ी मात्रा में, क्योंकि लगभग सेल्फ स्टार्टर को डेढ़ सौ से तीन सौ एम्पियर जो करंट होता है उसकी आवश्यकता होती है संपूर्ण इंजन को स्टार्ट करने के लिए। तो इसके लिए क्या करता है, जो आपकी ऑटोमोबाइल में जो बैटरी है वो क्या करती है, सेल्फ स्टार्टर को घुमाने में बड़ी मदद करती है। तो डी ऑप्शन एकदम राइट आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, कारों में लगे सर्विस ब्रेक, कारों पे लगे सर्विस ब्रेक आमतौर पर संचालित होते हैं यांत्रिक रूप से या हाइड्रोलिक रूप से या वायवीय रूप से, इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ब्रेकों को दो श्रेणियों में बांटा गया है, शक्ति के हिसाब से बात की जाए, शक्ति के अनुसार मैकेनिकल ब्रेक और दूसरा पावर ब्रेक। और पावर ब्रेक के भी निम्न प्रकार हैं, कौन कौन से पावर में कौन कौन से हैं, हाइड्रोलिक है, दूसरा जो है सर्वो या वैक्यूम सहायता, सहायता प्राप्त ब्रेक, ब्रेक, तीसरा जो है एयर ब्रेक और चौथा है इलेक्ट्रिक ब्रेक।
तो वर्तमान समय में मैकेनिकल जो ब्रेक देखने को मिलता है, आयशर ट्रैक्टर वगैरह, बाइकों के जो, ठीक है ना, तो किसमें मिलते हैं, आयशर ट्रैक्टर वगैरह है, बाइकों में जो आगे हैंड ब्रेक होते हैं या साइकिल में जो होते हैं वो मैकेनिकल ब्रेक है। बाकी पावर ब्रेक का ही सिस्टम है। तो कारों में जो मिलेगा हमें बी यानी कि हाइड्रोलिक ब्रेक, और सर्वो या वैक्यूम सहायता प्राप्त ब्रेक है, ये हाइड्रोलिक का ही क्या है, सुधार रूप है। एयर ब्रेक की जब बात हो तो बस ट्रक वगैरह है उनमें एयर ब्रेक है, ठीक है ना। तो यहाँ ऑप्शन क्या है, बी यानी कि हाइड्रोलिक ब्रेक। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। डीजल ईंधन का क्वथनांक की सीमा में होता है सत्तर से सत्तर डिग्री सेल्सियस से सौ डिग्री सेल्सियस, या सौ डिग्री सेल्सियस से एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस, या एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस से एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस, या एक सौ अस्सी डिग्री से सेल्सियस से तीन सौ साठ डिग्री सेल्सियस। तो इसमें राइट ऑप्शन क्या है आपको पता चल गया होगा फोर्टीन्थ का, बिल्कुल डी जो ऑप्शन है वो राइट आंसर है। लगभग इतना जो टेम्परेचर होता है वो क्वथनांक का सफिशिएंट टेम्परेचर होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दिशा में साइड टर्न संकेत के प्रति मिनट प्रकाश की चमक आवृत्ति है होती है नौ, नब्बे, नौ सौ, नौ हजार। देखना है जरा इस क्वेश्चन को, मुझे अच्छे से याद नहीं है, लेकिन मेरे अनुसार जो बी आंसर है वो इसका राइट आंसर है। ठीक है, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इग्निशन कॉइल का उपयोग के लिए किया जाता है वर्तमान कदम, वर्तमान नीचे कदम, वोल्टेज बढ़ाए, वोल्टेज नीचे कदम। तो क्या होना चाहिए? तो इसका जो काम होता है वोल्टेज बढ़ाना, क्योंकि आपको पता है बैटरी जो होती है, बैटरी से, बैटरी जो होती है, बैटरी लो टेंशन करंट उत्पन्न करती है। नेगेटिव अर्थ अर्थ के लिए होता है, अर्थ। पॉजिटिव जो वायर है वो किसको जाता है, इग्निशन कॉइल को जाता है।
इग्निशन कॉइल से किसको जाता है? डिस्ट्रीब्यूटर को। और डिस्ट्रीब्यूटर से क्या जाती हैं? ST lead, high tension current lead, है ना। और ये किसको जाती हैं? स्पार्क प्लग को। तो पेट्रोल इंजन में क्या होता है, जो इग्निशन कॉइल होती है वो क्या काम करती है, जो वोल्टेज है उसको बढ़ाकर, क्योंकि बैटरी के अंदर इतना करंट नहीं होता है, लो टेंशन करंट को हाई वोल्टेज में बढ़ाने का काम जो करती है वो कौन करती है? इग्निशन कॉइल करती है, ठीक है ना। कौन करता है? इग्निशन जो कॉइल है वो लो टेंशन करंट को हाई वोल्टेज में बदलने का काम करती है, ठीक है ना। तो यहाँ वोल्टेज बढ़ाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए जरा, क्रैंककेस से इंजन सिलेंडर में आने वाले फ्रेश चार्ज द्वारा इंजन सिलेंडर जली हुई गैसों को निकालने की प्रक्रिया को कहा जाता है। देखिए जरा क्या कहा जाता है। क्रैंककेस से इंजन सिलेंडर में आने वाले फ्रेश चार्ज द्वारा, सफाई, प्राइमिंग, दो ऑप्शन एक साथ आ गए हैं। तो यहाँ जो सफाई जो है, विस्फोट तो क्या होता है, प्रीइग्निशन के कारण होता है, प्राइमिंग कोई इसमें ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ जो सी ऑप्शन है यानी कि सफाई, क्रैंककेस इंजन में सिलेंडर में आने वाले फ्रेश चार्ज द्वारा इंजन सिलेंडर में जली हुई गैसों को निकालने की प्रक्रिया को कहा जाता है सफाई, ठीक है।
यानी कि स्केवेंजिंग ऑफ एयर। पेट्रोल की तुलना में डीजल इंजन का सब प्रज्वलन तापमान है उच्च, निचला, वही या ईंधन की गुणवत्ता पर निर्भर करता है। किस पे निर्भर करता है भाई? आपको पता है पेट्रोल इंजन का जो ऑक्टेन नंबर है और डीजल के लिए सीटेन नंबर है। तो पेट्रोल इंजन जो है वो फटाफट की अंदाज में आपको पता है कि जल जाता है और डीजल इंजन को थोड़ा समय लगता है, तो इसलिए क्या आएगा? निचला। बी ऑप्शन क्या आएगा? निचला। डीजल का क्या है? स्व स्व प्रज्वलन जो तापमान है पेट्रोल से कम है तो निचला आएगा, आपने देखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, यहाँ बैटरी के तापमान में वृद्धि के साथ इलेक्ट्रोलाइट का विशिष्ट गुरुत्व बढ़ता है या घटता है या वही रहता है? इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है भाई? है ना, बैटरी के तापमान में वृद्धि के साथ इलेक्ट्रोलाइट का विशिष्ट गुरुत्व बढ़ता है या घटता है या सी वही रहता है या इसमें कोई नहीं। तो यहां आएगा बी ऑप्शन, घटता है। क्या करता है? घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आसपास के वातावरण के दबाव से अधिक दबाव पर इंजन सिलेंडर सेवन हवा की आपूर्ति की प्रक्रिया को कहा जाता है सुपरचार्जिंग या फिर ऑटो इग्निशन या फिर सफाई या विस्फोट। क्या कहा जाता है भाई?
इग्निशन का मतलब तो आपको पता है, ऑटो इग्निशन, यानी कि प्रज्वलन से मतलब है, तो यहाँ तो कोई मतलब नहीं, ठीक है। हवा की आपूर्ति करनी है तो सफाई तो कोई ऑप्शन होना नहीं चाहिए। विस्फोट क्या होता है? एक नोकिंग या डेटोनेशन जो होती है इंजन के अंदर, यानी कि जो पूरा जो ईंधन है एक साथ जो चार्ज है वो नहीं जल पाता, आधा हिस्सा बच जाता है और विस्फोट के साथ में जलता है, तो नॉकिंग जैसी आवाज होती है, तो विस्फोट उसके कारण होता है। तो यहाँ जो ऑप्शन आएगा यानी कि सुपर चार्जिंग। और आपको मैं थोड़ा सा और बता दूं कि पहले जो अपनी गाड़ियों के अंदर जो सिस्टम हुआ करता था वो सुपर चार्जर उपयोग हुआ करता था, जो कि इंजन की केम शाफ्ट से ऑपरेट होता था। लेकिन वर्तमान समय में जो टर्बो चार्जर आ गया है जो कि एग्जॉस्ट गैसेस से चलता है, वो ज्यादा से ज्यादा मात्रा में इंजन के अंदर जो शुद्ध हवा है उसकी आपूर्ति करता है, जिससे 20 से 30% जो एक्स्ट्रा जो ताकत है वो इंजन को मिलती है, ठीक है। लेकिन यहाँ बात हो रही है सुपर चार्जिंग की, ठीक है। और सुपर चार्जर जो हुआ करता था इंजन की केम शाफ्ट से ऑपरेट हुआ करता था, तो यहाँ ऑप्शन जो आएगा ए ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन होगा, यानी कि सुपर चार्जिंग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। एल्युमिनियम सिलेंडर ब्लॉक में सिलेंडर लाइनर बने होते हैं, धातु है यानी कि मटेरियल के बारे में पूछा है, तो यहाँ ऑप्शन दिया गया है आपके पास में एल्युमिनियम है या सिरेमिक या फिर पित्तल के या कच्चा लोहा, तो कौन सा ऑप्शन होना चाहिए भाई? ठीक है, देखिए अगर एल्युमिनियम होगा तो आपने देखा है कि एल्युमिनियम है काफी कमजोर होता है, दो बार आप तार को भी मोड़ते हैं तो आसानी से टूट जाता है, तो एल्युमिनियम का तो कोई मतलब नहीं। एल्युमिनियम के साथ में क्या तो अलाय यानी कि उसके साथ में और जो धातुएं हैं उसका समावेश हो तब वो मजबूती प्रदान करेगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आपने देखे two stroke engine, four stroke engine देखें, बाहर का जो आवरण है, एयर कूल्ड इंजनों की बात कर रहा हूं मैं, बाहर का जो आवरण है एल्युमिनियम अलाय का रहता है, लेकिन अंदर जहां पिस्टन चलती है वहां हार्डनेस देने के लिए अगर एल्युमिनियम का होगा तो गर्मी पाकर जल्दी ही वो क्या हो जाएगा, फैल जाएगा और पिस्टन और वो दोनों है चिपक सकते हैं, इंजन सीज हो सकता है। तो वहां हार्डनेस देने के लिए यानी कि जो कच्चा लोहा है उसका प्रयोग किया जाता है। तो डी ऑप्शन क्या है आपका राइट आंसर है इसमें।
अगला क्वेश्चन देखिए, बैलेंसर शाफ्ट का उद्देश्य है, ठीक है, बैलेंसर शाफ्ट का जो उद्देश्य है वो पूछा गया है। पिस्टन के दो समूह के आंदोलन में समय को संतुलित करे, या फिर बी घूर्णन क्रैंकशाफ्ट की जड़ता बल बढ़ाए, या सी ऑप्शन क्रैंकशाफ्ट रोटेशन के कारण होने वाले कंपन को कम करे, या डी सेवन और निकास वाल्व के खुलने के समय में को समायोजित करे। बैलेंसर की बात पूछी जा रही है भाई। तो आपको पता है कि डी जो ऑप्शन है सेवन और निकास वाल्व खुलने के लिए, तो यहाँ जो काम आएगा केम शाफ्ट जो होती है उसके माध्यम से ये होता है, ठीक है। घूर्णन क्रैंकशाफ्ट की जड़ता बढ़ाए, तो इसको जड़ता बढ़ाने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और पिस्टन के दो समूह के आंदोलन के समय को संतुलित करें, तो पिस्टन में नहीं, ये लगे रहते हैं क्रैंकशाफ्ट पे, ठीक है। तो क्रैंकशाफ्ट में जो बैलेंसिंग वेट होते हैं, है ना, तो वो क्या करते हैं, क्रैंकशाफ्ट जो रोटेशन जब घूमती है तो उसके कारण होने वाला जो कंपन है, यानी कि जो वाइब्रेट है, उसको रोकने में मदद करते हैं, बैलेंसिंग वेट उसमें लगे रहते हैं। तो इसका जो ऑप्शन आएगा सी ऑप्शन बिल्कुल क्या है, राइट आंसर है। क्रैंकशाफ्ट रोटेशन, रोटेशन मतलब घूर्णन गति, गोल गति के कारण होने वाले कंपन को कम करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखते हैं। यहां देखिए, इसमें दिया गया है कार के चंगुल में फ्री पैडल प्ले लगभग है। पैडल के लिए फ्री प्ले यानी कि क्लियरेंस रखा जाता है, तो लगभग कितना रखा जाता है, 15 mm के करीबन रखा जाता है, या फिर 25 mm, या फिर 40 mm, या 60 mm, ठीक है। तो पैडल जो प्ले है वो रखा जाता है कार के अंदर, तो वो पैडल प्ले है वो पूछा गया है कितना रखा जाता है लगभग, 15 mm है या 25 mm है या 40 mm है या 60 mm है। तो यहाँ दोस्तों जो प्ले रखा जाता है वो है 25 mm के करीबन जो पेडल प्ले है वो रखा जाता है। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
ढलाई कार यानी कि कास्टिंग की बात हो रही है, ढलाई कार को धनात्मक कहा जाता है जब किंग पिन के शीर्ष को की ओर झुकाया जाता है। देखिए जरा ट्वेंटी फोर्थ का जो क्वेश्चन है, ढलाई कार को धनात्मक कहा जाता है जब किंग पिन को, किंग पिन के शीर्ष को की ओर झुकाया जाता है, वाहन के पीछे या वाहन के सामने या वाहन के बाएं या वाहन का अधिकार। तो इसमें जो होगा ए ऑप्शन होगा, ढलाई कार को धनात्मक कहा जाता है कब? वाहन के जो होती है जब किंग पिन के शीर्ष को वाहन के पीछे की ओर झुकाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ ए ऑप्शन राइट आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्पार्क इग्निशन इंजन में सिलेंडर में केवल हवा पेश की जाती है या कार्बोरेटर से सिलेंडर में हवा और ईंधन का मिश्रण पेश किया जाता है, या सी दोनों, ए और बी दोनों, या इसमें से कोई नहीं। क्या होना चाहिए भाई? ट्वेंटी फाइव का जो है उसमें क्या होना चाहिए? देखो बात तो ये भी सही है, हवा भी पेश की जाती है लेकिन हवा के साथ में ईंधन भी होता है, तो ए बी दोनों से क्या मतलब है? यहाँ जब बी में पूरी बात दे दी गई है, बी में पूरी बात दे दी गई है, यानी कि कार्बोरेटर से सिलेंडर में हवा और ईंधन जो मिश्रण होता है उसको पेश किया जाता है भाई। तो यहाँ बी ऑप्शन क्या है? राइट आंसर है। क्या हो गया? बी ऑप्शन क्या है? बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को, इंजन के एयर क्लीनर का मुख्य उद्देश्य यह है कि क्या है, इंजन की वायु सेवन की मात्रा को नियंत्रण करता है, या फिर इंजन के वायु सेवन शोर को कम करता है, या सी बारिश के पानी को इंजन में प्रवेश करने से रोकता है, या डी धूल और अन्य विदेश विदेशी पदार्थों को इंजन में प्रवेश करने से रोकता है। तो राइट आंसर क्या होना चाहिए आपके अनुसार? देखिए दोस्तों, यह क्वेश्चन जो है भ्रमित करने वाला जो क्वेश्चन है, वैसे एयर क्लीनर का काम क्या है कि शुद्ध हवा को इंजन सिलेंडर में भेजने का काम होता है, लेकिन उससे पहले उसके अंदर वायुमंडलीय जो धूल मिट्टी के जो कण होते हैं, वायुमंडलीय जो धूल मिट्टी के जो कण होते हैं उनको क्या करता है, साफ करता है, और उसके बाद में जो शुद्ध हवा है वो इंजन सिलेंडर के अंदर प्रवेश कराता है। तो यहाँ जो डी ऑप्शन होगा वो राइट आंसर होगा। क्या होगा? डी ऑप्शन, क्योंकि उसके अंदर फिल्टर और एलिमेंट इसलिए लगाया गया है ताकि वो धूल मिट्टी के कण है जो वातावरण में विद्यमान है वो हवा के साथ में इंजन सिलेंडर में जाकर घिसावट ना पैदा करे, तो उन धूल मिट्टी के कणों को और विदेशी पदार्थों को इंजन में प्रवेश करने से रोकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंजन में बिजली के आवेगों को सुचारू करने के लिए उपकरण को कहा जाता है क्लच, डिफरेंशियल, फ्लाईव्हील या टॉर्क कन्वर्टर। क्या कहा जाता है? तो आपको पता है कि जब इंजन स्टार्ट करते हैं क्रैंकशाफ्ट घूमती है, क्रैंकशाफ्ट घूमने के बाद में वो जो ताकत है फ्लाईव्हील को मिलती है, और फ्लाईव्हील इंजन के जो तीन सहायक स्ट्रोक हैं, कौन कौन से, सक्शन, कंप्रेशन और अंतिम वाला एग्जॉस्ट। पावर तो क्या होता है, मेन स्ट्रोक होता है, उनको पूरा करने का इसी के काम होता है किसका, फ्लाईव्हील का। तो यहाँ डी ऑप्शन तो गलत है और जो आपका सी ऑप्शन है वो राइट है, बी भी सही नहीं है, है ना। तो सी क्या है आपका राइट ऑप्शन है, सी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
एक मास्टर सिलेंडर का मुख्य कार्य है ब्रेक पेडल की प्ले की सीमा को समायोजित करना, यानी कि एडजस्ट करना, ब्रेक पेडल पर लागू बल को बढ़ा दे दे, या फिर ब्रेक पेडल बल को हाइड्रोलिक दबाव में परिवर्तन करें, या डी सुनिश्चित करें कि सभी व्हील ब्रेक समान मात्रा में द्रव्य दाब के साथ आपूर्ति की जाती है। तो दोस्तों यहाँ जो ऑप्शन है वो क्या होना चाहिए आपके अनुसार, है ना? यहाँ जो ऑप्शन है वो क्या होना चाहिए आपके अनुसार? बात तो ये भी सही है, लेकिन सबसे उचित ये है कि उससे पहले ब्रेक पेडल बल को हाइड्रोलिक दबाव में परिवर्तन करें, ठीक है, जिससे क्या है कि वो समान जो व्हील हैं सभी को एक साथ जो द्रव्य की आपूर्ति करता है। तो सी ऑप्शन पहले इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। पेट्रोल इंजन से निकलने वाली गैसें में शामिल है पेट्रोल वाष्प, जल वाष्प, कार्बन मोनोक्साइड, डी ये सभी। आज का जो अंतिम क्वेश्चन है देखिए जरा, इसमें राइट ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों जो पेट्रोल इंजन से जो हानिकारक गैस निकलती है वो सीओ यानी कि कार्बन मोनोक्साइड है। यहाँ सी ऑप्शन क्या है, राइट आंसर है। तो दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन और लेते हैं। एग्जाम नजदीक आ गई है, जितना है जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा जो क्वेश्चन है इंजन के अध्याय में उनसे टच रहिए, ठीक है। रोजाना इसी तरीके से।